हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल से नया रिवाइज ब्लूप्रिंट जारी हुआ है, जिसमें आपको टोटल ये बताया जा रहा है किस लेसन से कितना आएगा और किस पार्ट से कितना हटा दिया गया है। तो चलिए इसकी हम चर्चा विस्तार से करते हैं। उसके पहले यदि दोस्तों आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी पूरी जानकारी के लिए। चलिए देखते हैं इसको हम। पहला है पाठ एक, हमारे आसपास के पदार्थ। इससे टोटल आना है तीन नंबर का, जिससे एक ठो ऑब्जेक्टिव आएगा इससे और एक क्वेश्चन आएगा इससे दो नंबर का। यानी हमारे आसपास के पदार्थ यदि आपसे बन गया, मतलब तीन नंबर आपके कंप्लीट हुए, तो इसमें से एक ऑब्जेक्टिव आएगा, कोई भी आ सकता है, और एक आएगा प्रश्न दो नंबर का। फिर नेक्स्ट पार्ट है, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। इससे टोटल आना है चार नंबर का। इससे आएंगे दो ठो ऑब्जेक्टिव और एक प्रश्न आएगा दो नंबर का। फिर नेक्स्ट लेसन है परमाणु एवं अणु, टोटल आएंगे आठ नंबर के। इससे चार ठो ऑब्जेक्टिव आना है और एक क्वेश्चन आना है इससे चार नंबर का। इस प्रकार परमाणु एवं अणु से टोटल आना है आठ अंक का। फिर है परमाणु संरचना, इससे भी टोटल आना है आठ नंबर का। इससे तीन ठो ऑब्जेक्टिव होंगे, एक ठो दो नंबर का प्रश्न होगा और एक ठो तीन नंबर का प्रश्न होगा। इस प्रकार परमाणु संरचना से टोटल आठ अंक के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। फिर है जीवन की मौलिक इकाई, इससे टोटल आना है आपको छः नंबर का। तीन प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव रूप में रहेंगे एक एक नंबर के, और एक क्वेश्चन रहेगा आपके तीन नंबर का। इस प्रकार टोटल इससे छः नंबर के प्रश्न आएंगे। फिर है ऊतक, ऊतक से आएगा टोटल सात नंबर का, जिससे आपको तीन ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेंगे और दो प्रश्न रहेंगे दो दो नंबर के। नेक्स्ट है जीवों में विविधता, इससे भी टोटल सात अंक का प्रश्न आना है, तीन ठो ऑब्जेक्टिव रहेंगे और एक क्वेश्चन रहेगा चार अंक का। फिर है नेक्स्ट लेसन गति, गति से टोटल आना है पाँच नंबर का, एक प्रश्न रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप के रूप में, एक प्रश्न रहेगा आपका दो नंबर के, मतलब दो प्रश्न रहेंगे आपके दो दो नंबर के। फिर है बल एवं गति के नियम, टोटल आना है इससे पाँच नंबर का और एक क्वेश्चन आना है ऑब्जेक्टिव दो नंबर का और एक क्वेश्चन तीन नंबर का। फिर है गुरुत्वाकर्षण, इससे टोटल आना है छः नंबर का, दो ठो ऑब्जेक्टिव आएंगे और दो ठो प्रश्न दो दो नंबर के रहेंगे। इस प्रकार आपका इस पार्ट टोटल छः नंबर का आएगा। फिर है कार्य एवं ऊर्जा, इससे टोटल आना है तीन नंबर का, तो और इससे तीनों ऑब्जेक्टिव आना है, यानी इससे आपको बड़े क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इससे आप टोटल ऑब्जेक्टिव कवर करें। फिर है ध्वनि, ध्वनि से आएगा टोटल आठ नंबर का, इससे दो नंबर के दो ठो ऑब्जेक्टिव आने हैं, एक प्रश्न दो नंबर का आना है और एक प्रश्न आपका चार नंबर का आना है। फिर नेक्स्ट लेसन है हम बीमार क्यों होते हैं, इससे टोटल आना है पाँच नंबर का, दो ठो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, एक प्रश्न तीन अंक का रहेगा। फिर खाद्य संसाधन में सुधार, इससे टोटल आना है पाँच नंबर का, दो ठो ऑब्जेक्टिव और एक प्रश्न रहेगा तीन नंबर का।
इस प्रकार टोटल आपका अस्सी नंबर का आएगा। तो इसको अच्छे से नोट कर लें किस पार्ट से कितने नंबर के आने हैं और उसी हिसाब से थोड़ा तैयारी करें। चलिए अब ये देख लेते हैं किस पार्ट से कितना syllabus हटाया गया है। पाठ एक से 1.5.1 से, यानी बाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक से लेके अंत तक का पूरा syllabus हट चुका है। इसको आपको पढ़ने की आवश्यकता अभी नहीं है एग्जाम के हिसाब से, बाकी नॉलेज के हिसाब से आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। फिर पाठ दो है विज्ञान, इसमें परमाणु एवं अणु से 3.5 से यानी कि आणविक द्रव्यमान एवं मोल संकल्पना से अंत तक का हट चुका है। फिर पाठ छः विज्ञान में है ऊतक, इसे 6.2.2 यानी स्थायी ऊतक से लेके संयोजी ऊतक तक पूरा हट चुका है। गति से 8.4 हटा है, यानी गति का ग्राफी प्रदर्शन से अंत तक हटा। फिर कार्य और ऊर्जा है, इससे हट गया है स्थितिज ऊर्जा से लेके अंत तक, यानी जब आप विज्ञान की बुक खोलेंगे 11.2.3 तो स्थितिज ऊर्जा से लेके अंत तक का ये आपका हट चुका है पूरा पूरा। फिर है पाठ चौदह प्राकृतिक संपदा, ये पूरा पाठ है हट चुका है। फिर है पाठ पंद्रह, इससे खाद्य संसाधनों में सुधार और कुक्कुट पालन से लेके पूरा अंत तक हटाया जा चुका है। बाकी जो बचे हैं इसको आप अच्छे से तैयारी कर लें और ब्लूप्रिंट के हिसाब से तैयारी करें, जिससे आपको और आसानी होगी। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।